सवाल नमबर वन ऐसी कवन सी जगह है जहां छह महिने का एक दिन होता है हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल आल रिडेल्स ग्यान इस वीडियो में आपको 10 इंट्रेस्टिंग जी के कोश्चन्स दिये गए हैं जिसके लिए आपको 5 सेकंड का समय मिलेगा यदि आप 5 सेकंड में सही उत्तर दे देते हैं तो आपका दिमाग बहुत ही तेज है यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए तो आईए जानते हैं सวाल नमबर 1 ऐसी कवन सी जगह है जहाँ 6 महिने का एक दिन होता है तो सोचिए और दीजिए इसका सैउत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट कंसर है उत्तरी दुरू और दक्छिडी दुरू पर जी हाँ दोस्तों उत्तरी दुरू और दक्छिडी दुरू पर सवाल नमबर 2 ऐसा कौन सा पवधा है जो बारिश के पानी से सूख जाता है तो लगाईए दिमाग और दीजिए इसका राइट अंसर आपका टाइम स्टार्ट होता है अब इसका सही उत्तर है जवासे का पवधा जी हाँ फ्रेंड्स जवासे का पवधा सवाल नमबर 3 ऐसा कौन सा पवधा है जिसके फूल आने के 9 महीने बाद कली आती है तो सोचिए और दिजिए इसका सही उत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है बबूल का ब्रिक्च जी हाँ दोस्तों बबूल का ब्रिक्च सवाल नमबर 4 भारत में जन्म लेने वाली एक अरब भी शिशु कन्या का क्या नाम था तो सोचिए और दिजिए इसका सही उत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है आस्था जी हाँ दोस्तों आस्था सवाल नमबर 5 किरकेट टेस्ट मैच में सबसे अधिक कैच लेने वाला खिलाडी कौन है तो लगाए दिमाग और दिजिए इसका सही उत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है राहुल दरविड जी हाँ दोस्तों राहुल दरविड जो की भारत के हैं यदि वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए यदि आपने हमें फेस्बुक पेज और इंस्टाग्राम पर फालो नहीं किया है तो अभी फालो कीजिए लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवेन है सवाल नमबर 6 भारत में ऐसा कौन सा ब्रिक्श है जो 6 एकर जमीन में फैला हुआ है तो लगाए दिमाग और दीजिए इसका राइट अंसर आपका टाइम स्टाट होता है अब इसका सहुत्तर है बरगत का ब्रिक्श जी हाँ दोस्तों बरगत का ब्रिक्श जो की चंडिगड पंजाब में इस्थित है सवाल नमबर 7 भिश्व में ऐसी कौन सी पहाड़ी है जिसके पत्थरों के आपस में टकराने से घंटे की आवाज आती है तो लगाए दिमाग और दिजिए इसका सहुत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है और अंगाबाद जी हाँ दोस्तों और अंगाबाद पवाई गाउं में इस्थित पहाड़ी सवाल नमबर 8 भारत में संसत का उद्गाटन कब हुआ था तो सोचिया और दिजिए इसका सहुत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका राइट अंसर है 18 जन्वरी सन 1927 जी हाँ दोस्तों 18 जन्वरी सन 1927 को सवाल नमबर 9 भारत में ऐसी कौन सी नदी है जिसकी धार दिखाई नहीं देती है तो सोचिया और दिजिए इसका सहुत्तर आपका समय शुरू होता है अब इसका सहुत्तर है सरस्वत्ती नदी जी हाँ दोस्तों सरस्वत्ती नदी जो की संगमिलाहबाद में इस्थित है जिसका नाम आप परियाग राज है सवाल नमबर टेन ऐसी कौन सी मचली है जो पानी में तैरती है हवा में उड़ती है और जमीन पर चलती है तो ये बड़ा इंट्रेस्टिंग सवाल है तो लगाए दिमाग और दिजिए इसका राइट एंसर आपका समय शुरू होता है अब इसका सही उत्तर है गर्नार्ड फिश जी हाँ दोस्तों गर्नार्ड फिश क्या आपको इसका उत्तर पता था कमेंट में जरूर बताएं यदि वीडियो से आपको जरा भी नॉलेज मिली हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए आयसे ही नौलेजेबुल वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद बंदे मात्रम